एक मैंने एक बैग ऑडर किया था आप उसे लेपटोप बैग भी कर सकते या फिर कैस्वल बैग कर सकते जो कि पील कलर में था और यह आचुका उसका पार्सर और मुझे प्राइम की डिलीवरी भी मिल चुकी थी मेरे फ्रेंड के मुदद के द्वारा उसके पास प्राइम एकाउन है तो मैंने उस पर से ओडर किया था जो कि मुझे दो दिवस में से टू डेज में डिलीवरी मिल गई तो चले इससे करते ओपन और देखते बैग की परटी कैसी है वैसे तो मैंने एमेजन पर इसके रिव्यू देखे थे 4.4 थे लेकिन नीचे जो रिव्यू में कमेंट करने वाले होते वह लोग कमेंट भी कर चुके थे कि इसकी जो स्टीची से वह अच्छे नहीं है मट्रियल जो बहुत खीन है ऐसे सब कमेंट मि मैंने देखे थे लेकि तो यह जो सेल चोल रहा था एमेजन ग्रेट एंजिन से उसमें से मैंने ओडर किया है तो चले जंदी से खोलते है इसको और देखते है इसकी खोलड़ी और आपको भी बता दूंगा इसकी कैसे यह कोले कि फिर आप इसे पर्चेस करना हो तो मैं लिंक पी प्रवाड कर दू प्लास्टिक बैग में है क्योंकि यह एक जरी लगेज है तो इसे ज्यादा प्लास्टिक प्लास्टिक बैग में उसे रैप करके बेज दिया है और कुछ इस तरह से आपको अंदर पैकिंग भी लेगी और दूस्तों इस MR पे लिखी हुई है 2600 देख पार है नहीं पता नही है लेकिन आपको इसको क्लोजर लुप देख दूगा और काफी इसका बैग दीख रहा है दोस्तों पैकेज के अंदरी तो जैसे कि यह बैग है दोस्तों स्काइब एक का और इसके जो टैग से उसके तो काफी सब कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया लिखा हुआ है बैग ऐ देखने में दोस्तों बैग काफी मॉर्स दीख रहा है और इसके उपर यल्लो कलर्स में सब कुछली का वर नीचे दिया गया है सकाइब कर लोगो सबसे पहले बात करूं इसकी पॉकेट की तो सबसे आगे की तरफ आपको एक पॉकेट मिल जाएगा जो कि एक आपका इजी एकसेस पॉकेट है और इससे पॉकेट भी काफी बड़ा जोस्तों आप इसमें कुछ भी रख सकते हो जैसे कि हैड़फॉन से आपका पॉन हो गया सकते हो इसी तो यह था एक इससे उसके बाद एक और एक मिल जाता आपको पॉकेट जो कि फॉस्ट पॉकेट है आगे की तरफ से काफी अच्छा है वो भी अंदर से और जैसा कि कमेंट्स में लिखा था कि थीन मटरेल यह उसकी गया है लेकिन दोस्तों थीन नहीं है अच्छा ही है काफी और कॉलेटी भी अच्छा ही है यह था फॉस्ट पॉकेट्स साइकेंड पॉकेट्स देखते हैं अच्छे एकॉलेटी दोस्तों पॉकेट्स की भी और अंदर की तरफ कुछ मार्किंग सब लिखी हुए स्काइवेर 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 करके आपको मेरी लूप देता हूं इसका क्लोजली के राता है इसमें स्पीन पॉकेट्स थर्ड पॉकेट्स अब दोस्तों आपको थर्ड पोकेट्स में एक लैप्टोप का अलग से छोटा पॉकेट्स दिया रहेगा जिसके अंदर आप इविली लैप्टोप भी आपका रख सको और अगर आपको कुछ अपनी एक्सेसरी यहां पे लाश में रखनी हो तो भी रख सकती हो अगर लैप इसके अंदर एक टैग दिया हुओ है स्काइबेग का वारंदी सरिफिकेट भी यह साथ में आप उसको कॉंटेक्ट भी कर सकते हो 24 बस सेवन हेल प्लैन भी है और एक बार कोड है प्रोड़क का और दोस्तों साइट पर एक मिल जाएगा आपको एक स्काइबेग मोविन स्टाइल एक टैग मिले गए यहां पर अगर मैं बात करूँ पीछे उसके स्ट्रैप्स की तो स्ट्रैप्स काफी अच्छे है मैस भी दिया गया है ताकि आपका जो स्वेटिंग हो तो स्वेट कर सक या फिर एर अंग आपको इंटेप करने में अच्छा रहेगा और पीछे निखा हुआ है एर मैस और पीछे भी पैडिंग अच्छी की गई है काफी हाड है पैडिंग और बात पर लोकर बॉटम की तो बॉटम में भी हाड मतेरी उसकी आगए तकि आपका भी लैप्टोप या फिर कुछ रखो तो बॉटम में वह एद्दम हीट ना हो ग्राउंड पे तो अवरल बैक काफी अच्छा है अगर आप लेना चाहो तो इससे ले सकते हो और वैल्यो फर मॉनी है और बॉटल की बात करो तो दोस्तों इसमें डो पॉकेट्स दिये गए बॉटल के एक और इसके पर लिखा एक ड्रिंक अब और एक बॉटल का मार्किंग भी है और एक साथ में कुछ चिंज जैसे दिया रहेगा साहिज इसको आप बॉटल इसमें दर फीट कर सको जब आप इसमें बॉटल लाटिंगे तो यह था दोस्तों इसका ओवरूल और बात करूंगे मैं इसके वेली पर मनी की तो यह 600 में वेली पर मनी है दोस्तों अगर आप इससे पर चेस करना तो चले दोस्तों भी इसका प्लोजर लुक आपको देर रहा हूं कि एक एसा लग रहा है तो यह सब सब तरहां टाइक है टाइक पे बैक्स की डामेंडशन्स और सब लेखा हुआ का जो जो अंदर है 12 मंत की वारंटी देखी हुए है जिपर टेस्टेट पैब्रिक टेस्टेट एन बिल्ट टू लास्ट स्ट्रेप जो कि स्ट्रेप से वह और पिछे के चराफ है कूल टू और स्कूल स्कूल के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं और दूसरा एक टैग है दूसरा पर उसकी MRP लिखी हुए है जो कि कंपनी की दीवी है तो सिप्स टेबल जिरो और इसके मार्केट बाई वी आई पी इंडेस्ट्री इस लिमिटेड और बाके सब डीटेल्स है और पीछे की तरफ तो वरूंग धवन है और कोई और बैग है लेके ही खड़ा हुआ ह जो कि यह बैग नहीं है और लास्ट में पॉकेट की बाद करें तो इसके बदर एक बारकोड भी दिया गया है और वरॉंटी सर्टिफिकेट है यह 12 मंद्स इंटरनेशनल वरॉंटी और यह उसके पॉकेट उसके अंदर का माट्रियल यह फर्स पॉकट के उपर भी आपको एक ब्रैंडिंग लोगो मिल जाएगा जो कि स्टीच की हुआ है जो एमेजन पर मैंने आपको बला था कि रिव्यूज दिये लिखे गए कि स्टीच अचा नहीं है लोगो के तो यह जो टैग था उसके स्टीच के बारे में उसने बाटल उसका नाम और यह बाटल के साइड पॉकेट्स जो की मैस्ट लगा हुआ है यहां पर निचे की तरफ है बेक का कलर और उसी का प्रोड़क्ट आपको मट्रेल मिलेगा और यह एक स्ट्रैप है जब यह बाटल इसमें रखोगे तो यह स्ट्रैप की मदसी है बाटल उ बाटल तो चैन में दोस्तो अच्छा यूज किया गया है कपड़ा और उसे भी स्ट्रीटिस किया गया हुआ है तो यह साइड तो नहीं टोटेगा और चैन की कॉलेटी भी दोस्तो अच्छी हुई है काफी स्मूज है और ही उने पर और भी स्मूज हाजाएंगी है और यह स्ट्रेप्स के मैं से और अंदर के चरफ पैडिंग दी गई है ताकि आपको जब इस्वेट हो तो इसके अंदर एड इंटेक होके स्वेट ना हो पाए और यह दोस्तों इसका बॉटम जो की अच्छा पैडिट किया हुआ है ताकि आपको लैप्टॉप के जो है वह हीट ना हो फ्लूर पर अज़े लैप्टॉप का पॉकेट है अंदर यह था डोस्तों आजके इस वीडियो में अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो जब आसे लाइक और शैर कर दीजिगा वीडियो को जितना हो सके और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करेज़ेगा ऐसे ही नए नए वीडियो और टेकनिकल वीडियो के लिए और हो सके तो बेल आइकन भी प्रेस करेज़े ताकि जब भी मैं वीडियो अप्डेड करें तो आपको सबसे पहले नोडिफिक्सन मिल जाए मेरे वीडियो की